Pyrazinamide. Pyrazinamide is an anti tuberculosis drug, यानी हम इसको टीबी के अगेंस्ट यूज़ करेंगे। सो, अगर मैकेनिज्म ऑफ एक्शन की बात करें तो जो pyrazinamide है दिस इज़ बैक्टीरिसिडल। बैक्टीरिसिडल उन माइकोबैक्टीरिया के लिए हैं जो कि इंट्रासेलुलर हैं और एक्टिवली डिवाइड कर रहे हैं। अब होता क्या है कि pyrazinamide चेंज होता है पायराजिनोइक एसिड के अंदर, और ये जो पायराजिनोइक एसिड है ये सेल मेम्ब्रेन के एनर्जेटिक्स को डिसरप्ट कर देगा। सो, जब एनर्जेटिक्स सेल मेम्ब्रेन के डिसरप्ट हो जाएंगे तो उसकी वजह से क्या होगा, मेम्ब्रेन का जो ट्रांसपोर्ट का फंक्शन है वो भी डिसरप्ट हो जाएगा। सो, जब मेम्ब्रेन में से कोई चीज़ ट्रांसपोर्ट नहीं होगी, कोई आइंस अंदर और बाहर नहीं आ सकते, तो उसकी वजह से क्या होगा, सेल की डेथ हो जाएगी। सो, जब बैक्टीरिया की डेथ होगी तो हम कह सकते हैं कि pyrazinamide is a bactericidal. So अगर टीबी के प्रोटोकॉल की बात करें तो इसमें डॉट थेरेपी है which is directly observe treatment. अब इसमें चार डिफरेंट ड्रग्स हैं। सबसे पहले isoniazid, this is given initially for the two months, then इसको हम फोर मंथ्स में कंटिन्यू करेंगे। उसके बाद राइफैम्पिसिन है, राइफैम्पिसिन भी पहले दो मंथ्स में देंगे एंड then इसको कंटिन्यू करेंगे फोर मंथ्स में। उसके बाद थर्ड ड्रग है which is pyrazinamide. Pyrazinamide को सिर्फ इनिशियल दो मंथ्स में देंगे एंड then एथमब्यूटोल उसको भी इनिशियली दो मंथ्स में देंगे। अब ये जो प्रोटोकॉल है ये डिफरेंट कंट्रीज़ में वेरी कर सकता है। सो, अगर फार्माकोकाइनेटिक्स की बात करें तो pyrazinamide ओरली देंगे, डिस्ट्रीब्यूशन इसकी बहुत ज़्यादा वाइड है, सीएसएफ में ये जा सकता है, it is excreted in the urine. उसके अलावा pyrazinamide क्या करेगा, लिवर में जितना भी मेटाबोलाइजिंग एंजाइम्स हैं उनकी इंडक्शन करवा देगा, जिसकी वजह से different drugs for example anticoagulants, narcotics, analgesics, phenytoins, glucocorticoids, oral contraceptives, इन सब का जो एक्शन है वो डिक्रीज हो जाएगा। Pyrazinamide के क्लिनिकल यूज़ की बात करें तो ट्यूबरकुलोसिस में देंगे, it is an anti TB drug in combination with other drugs. उसके अलावा ट्यूबरकुलस मेनिंजाइटिस की ट्रीटमेंट में भी pyrazinamide दे सकते हैं। टॉक्सिसिटी या साइड इफेक्ट्स में जॉइंट पेन्स हो सकती हैं, GI disturbances, sideroblastic anaemia very important, उसके अलावा रैश हो सकता है और सीरियस हेपेटोटॉक्सिसिटी हो सकती है। तो फाइनली अगर एंटी माइकोबैक्टीरियम ड्रग्स की बात करें तो इसमें डिफरेंट ग्रुप्स बन सकते हैं। फॉर एग्जांपल कुछ ड्रग्स हैं उन्हें हम माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस के अगेंस्ट यूज़ करेंगे, जिन्हें हम सिंपली कहें कि these are anti TB drugs. So anti TB में कुछ फर्स्ट लाइन ड्रग्स होंगी और कुछ सेकंड लाइन ड्रग्स होंगी। उसके अलावा हम लेप्रोसी में भी कुछ ड्रग्स यूज़ करेंगे। उसके अलावा कुछ माइकोबैक्टीरियम है जिन्हें हम कहते हैं कि वो एटिपिकल माइकोबैक्टीरियम है। उसमें आ सकते हैं माइकोबैक्टीरियम एवियम, और इसके साथ साथ माइकोबैक्टीरियम मैरिनम या जिसे माइकोबैक्टीरियम अल्सरन्स भी कह सकते हैं। सो, अगर माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस की बात करें जिसे हम anti tb drugs कहेंगे और इसकी अगर फर्स्ट लाइन ड्रग्स की बात करें तो आइसोनायाजिड्स और उसके अलावा डिफरेंट राइफामाइसिन्स दे सकते हैं जिसमें राइफैम्पिन, राइफाब्यूटिन, राइफापेंटीन और राइफैक्सिमीन आ सकते हैं। इसके अलावा एथम्ब्यूटोल, pyrazinamide और स्ट्रेप्टोमाइसिन आ सकती है। These are anti TB drugs और ये फर्स्ट लाइन ड्रग्स हैं। सो अगर anti TB second line drugs की बात करें तो उसमें amikacin, ciprofloxacin, ofloxacin, ethionamide, para aminosalicylic acid, capreomycin, cycloserine और बेडाक्विलिन आ सकती हैं। इसके अलावा अगर लेप्रोसी की बात करें तो उसमें सल्फोन्स देंगे जिसकी जिसकी एग्जांपल में डेप्सोन, एस डेप्सोन्स आ सकती हैं, राइफैम्पिन, राइफाब्यूटिन और क्लोफाजिमीन। लेप्रोसी के बाद जो थर्ड ग्रुप है उसे हम कहेंगे this is non mycobacterium tuberculosis या सिंपली कहें atypical mycobacterium. So atypical mycobacteria में अगर पहले माइकोबैक्टीरियम एवियम की बात करें तो उसमें अजिथ्रोमाइसिन, क्लैरिथ्रोमाइसिन, एथम्ब्यूटोल और राइफाब्यूटिन देंगे। और अगर एटिपिकल में माइकोबैक्टीरियम मेरिनम या फिर अल्सरन्स की बात करें तो उसमें isoniazid, rifampin, ethambutol, tetracycline, macrolide, amikacin और फ्लोरोक्विनोलोन्स के साथ साथ सेफलोस्पोरिन्स भी दे सकते हैं।